आप सभी का स्वागत है हमारे channel Engineer's Coach में। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है numerical एक है जो है summit curve का। तो इस numerical को solve करते हैं। तो अभी आप जैसे इस क्वेश्चन में देख रहे हो कि इसमें क्या क्या गिवन है। इसमें क्वेश्चन में पूछा है vertical summit curve is formed at intersection of two gradient plus three and plus and minus five, ठीक है, परसेंट। ये चीज़ जो आपका ग्रेडियंट रहता है वो परसेंटेज में दिया रहता है। तो इसमें क्या है, design the length of the summit curve to provide a stopping sight distance for a design speed of 80 K M P H. तो इसमें कह रहा है जो स्पीड दी हुई है वो 80 के एम पी एच दी हुई है। इस, इस स्पीड के लिए हमें डिज़ाइन करना है स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस। तो इसमें क्या है कि एज्यूम अदर डाटा, तो जो अदर डेटा है वो एज्यूम करना है। <clears throat> तो इसमें एन वन की वैल्यू जैसे दी हुई है प्लस थ्री, थ्री परसेंट और एन टू की वैल्यू दी हुई है minus five percent, minus five percent. तो यहाँ पे एन से हम लोग जैसे बताया डेविएशन एंगल का जो हमने आपको बताया था वैसे एन निकाल लेंगे, ये माइनस कर देंगे इससे थ्री परसेंट को माइनस टू से माइनस करेंगे आपका एट परसेंट आ जाएगा। अब एट परसेंट को इसमें सिंपल फॉर्म में कर लेंगे इसे, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट ये आपकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। एन हमें निक-, एन हमें पता चल गया। तो फिर अब एज्यूम कर लेते हैं कि जो लेंथ ऑफ, ठीक है, लेंथ ऑफ वैली जो summit curve है वो ज़्यादा है स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस के, तो वही फार्मूला यूज़ करते हैं यहाँ पे N S, N S square upon four point four. अब यहाँ पे एन जो है आपका डेविएशन एंगल है जो कि हमने यहाँ पे निकाल रखा था, ये पुट करेंगे एन की जगह पे। यहाँ पे एस हमें नहीं पता है, एस हमें फाइंड करना है और फोर पॉइंट फोर तो यहाँ पे वैल्यू दी हुई है। तो फिर यहाँ पे एस जो है यहाँ पे आपका स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस है, तो एस हम लोग निकालेंगे यहाँ से, इसका एक फार्मूला है V T plus V square upon two G F. तो इसमें क्या है कि जो वी है आपका वो स्पीड है, टी है आपका रिएक्शन टाइम, आपका G acceleration due to gravity है, एफ कॉफिशिएंट ऑफ friction है। तो यहाँ पे टी को यहाँ पे कहा है एज्यूम अदर डेटा, तो टी को हम लोग ले लेते हैं टू पॉइंट फाइव सेकेंड, एफ को लेते हैं, एफ को ले लेते हैं zero point five, zero point three five, G आप सबको पता है nine point eight metre per second लेंगे। और वी जो है यहाँ पे जैसे कि गिवन है किलोमीटर पर आवर में, इसको मीटर पर सेकेंड में कर लेंगे, तो थ्री पॉइंट सिक्स से डिवाइड कर दिया तो आपकी वैल्यू आ गई two point two two metre per second. तो अब ये हम लोग अगर solve करते हैं पहले ये, तो ये आपकी वैल्यू आएगी, ठीक। फिर जो यहाँ पे अब एस की वैल्यू है, ये एस है, ठीक। तो अब एस की वैल्यू यहाँ पुट करके इसको solve करते हैं, तो एल इज इक्वल टू यहाँ पे पूरी वैल्यू रखेंगे, एन की ये रख दिया, एस की वैल्यू उठा के यहाँ रख दिया, solve करेंगे तो ये आएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो इसकी वैल्यू है एल की, जो लेंथ ऑफ जो समिट का जो हम लोगों ने एज्यूम किया ये इससे ज़्यादा है, तो मीन्स आपका ये है लेंथ ऑफ summit curve.